हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका मेरे यूडूब चैनल स्रीप एल विपर दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे ओर श्प्रिंगोर्ट के जज्जमेंट के बारे में जिसमें अब श्प्रिंगोर्ट में कहा यह दिया आपको रिष्टा नहीं रखना तो आप ताकि वीडियो अमारे दोरा बनाईगी सबी वीडियो के जाना करेंगे नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके दोस्तों हमारे देश में बहुत से मैट्रिमोर्ट केसे चल रहे हैं और यह केसी जरसाल बढ़ रही है तो ऐसे में जब भी हजबन और वाइप के बीच में मैट्रिमोर्ट केस चलता है तो उसमें बच्चे बहुत सबर करते हैं तो दोस्तों करी बार बच्चे मा के पास रहते हैं और करी मामले में कच्छी मीटी कितरा होते हैं और वो जिसके पास रहते हैं उसके दूसरे पक्स की बुराहिया सुनते हैं और करी बार वो इतना एड़ामेंट यहां का एक व्यवार बन जाता है कि वो दूसरे पक्ष से रिष्टा रख रहने जाते ऐसे ही केस में एक बेटी जिसमें जिसको अपने पिता से अलग वह 18 साल हो गए जो वो मेजर हो गई थी जिसमें स्बेंड वाइप के बीच में जो केस चल रहा था उ और उनिवर्स प्रिंग कोर्ट उस केस में कोसिस करता है कि इनका मामला सोल आउट हो जाए और वो मेंटर सोल हो जाए तो उनिवर्स प्रिंग कोर्ट इस में रिकंसिलेशन के लिए प्रियास करता है लेकिन वो बेटी जो मेजर हो गई जी वो ऐसा करने से साफ इंकार कर दे कि यह आपको पर इस खर्चा किस चीज़ का और ऐसे में और विच्छा करते हुए विच्छेद कर देती है उनका तलाक मंजूर कर देती है और उसके बाद यही मैंटर उठता है कि वो लड़की जो मेजर होगी है उसकी पढ़ाई का और साधिया खर्च को उनठाएगा तो ऐसे में और विच्छा के साथ नहीं रहना चाहते हो तो आपको खर्चा किस चीज़ का और जो खर्चे के रूप में उसके परतिमार जाल पे खर्चा बंदा हुआ था उसको लिटिकेशन को खतम करते हुए सुप्रिम कोर्ड उसको एक मुस्त दस लाग रुपे देने का बोडर देती है और उस सभी उनके बीच्छों लिटिकेशन हैं उनको खतम कर देती है तो दोस्तों आज की वीडियो में आपने जाना कुछ का बंदाना